हे वेलकम गाइस। तो दोस्तों बात करने वाले हैं TDS on purchase of goods section 194q के अंदर जब TDS की डिडक्शन करेंगे तो क्या उसमें Gst इंक्लूड करना होगा या फिर बिना Gst के डिडक्शन करना होगा TDS का 194q के अंदर। तो दोस्तों इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों सबसे पहले section 194q के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको समझ लेते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि डिडक्शन करते वक्त क्या आपको Gst को इंक्लूड करना है या इंक्लूड नहीं करना है। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि कौन से ऐसे पर्सन होंगे जिनको रिक्वायर होगा TDS डिडक्ट करना 194q के अंदर। तो दोस्तों कोई भी बायर अगर यहाँ पे माल खरीदता है 50 लाख रुपए से ज़्यादा फाइनेंशियल ईयर के अंदर और उसकी टर्नओवर बिजनेस एंड प्रोफेशन से 10 करोड़ से ज़्यादा है, 10 करोड़ से ज़्यादा है और वो 50 लाख से ज़्यादा का माल खरीदता है रेजिडेंट सेलर से, तो उसकी लाइबिलिटी आ जाएगी section 194q के अंदर 0.1% के हिसाब से TDS डिडक्ट करेगा 1 जुलाई 2021 से। ठीक है, तो यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड लिमिट की कैलकुलेशन है 50 लाख रुपीज़ की, वो फाइनेंशियल ईयर 21-22 से करनी है। ठीक है, यानी जो बात करें एज पर section 194q के हिसाब से 1 अप्रैल 2021 से 30 जून 2021 तक अगर 50 लाख का अमाउंट क्रॉस हो जाता है तब आपको 1 जुलाई से अगर 1 रुपये का भी अमाउंट परचेज करते हैं या 1 रुपये की भी ट्रांजेक्शन होती है परचेज के अगेंस्ट, मतलब माल आप 1 रुपये का भी खरीदते हैं तो भी आपको TDS डिडक्ट करना होगा 194q के अंदर। यानी जो थ्रेशोल्ड लिमिट की कैलकुलेशन होगी वो 1 अप्रैल 21 से होगी। 1 अप्रैल 21 से 30 जून तक 50 लाख का अमाउंट ऑलरेडी क्रॉस हो गया है, तो जो भी ट्रांजेक्शन 1 जुलाई के बाद होगी उसके ऊपर TDS डिडक्ट करना होगा 194q के अंदर। 1 अप्रैल 21 से 30 छः में केवल एग्जेम्पशन अमाउंट ही घटाएंगे। अगर कोई बैलेंस अमाउंट बचता भी है 50 लाख लेस करने के बाद तो उस अमाउंट पे TDS को डिडक्ट नहीं किया जाएगा। केवल 1 जुलाई के बाद से जो भी ट्रांजेक्शन होगी उसके ऊपर TDS को डिडक्ट किया जाएगा। उसके बाद बात कर ले विदाउट पेन TDS का क्या रेट होगा। अगर यहाँ पे पर्सन फेल हो जाता है पेन फर्निश करने में, पेन नंबर नहीं देता है, तो यहाँ पे जो TDS लगेगा वो 5% लगेगा section 206 डबल ए के हिसाब से। अब हम बात कर लेते हैं अगर डिडक्शन नहीं किया जाए या फेल हो जाए डिडक्ट करने में तो पेनल्टी क्या होगी। तो दोस्तों अगर यहाँ पे बायर फेल हो जाता है डिडक्शन करने में, section 194q को कंप्लाई नहीं करता, उस हिसाब से डिडक्शन नहीं करता, तो, तो 30% डिसअलाउ हो जाएगा उसकी परचेज जिसके ऊपर TDS रिक्वायर था डिडक्ट करना। मतलब कि अगर आपने डिडक्शन नहीं किया और परचेज कर लिया है तो जितनी परचेज करी है उसका 30% डिसअलाउ हो जाएगा अगर आपके ऊपर TDS की लायबिलिटी अंडर section 194q के हिसाब से आती है तो। अब बात करते हैं ऐसे ट्रांजेक्शन जहाँ पे section 206C 1H यानी TCS on sales of goods और section 194q यानी TDS on purchase of goods apply होते हैं, बोथ जो सेक्शन है एक ही ट्रांजेक्शन पे अप्लाई होते हैं, तो कौन से सेक्शंस को अप्लाई किया जाएगा। तो दोस्तों अगर एक ट्रांजेक्शन पे दोनों ही सेक्शन, ये दोनों ही सेक्शन अप्लाई होते हैं तो उस केस में section 194q को अप्लाई किया जाएगा और उसके हिसाब से TDS को डिडक्ट किया जाएगा।
ठीक है दोस्तों, तो ये तो थी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो section 194q के बारे में जानना बहुत ज़रूरी था। अभी मैं आपको बताता हूँ डिडक्शन। जब डिडक्शन करेंगे TDS का तो क्या उसमें Gst वाले कंपोनेंट पे भी डिडक्शन करना होगा या बिना Gst वाले। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं सर्कुलर नंबर 13 2021 का, जो कि 30/6/2021 को इशू किया गया है, इसका पैरा 4.3 देख सकते हैं, जहां पे गवर्नमेंट बोलती है कि जो TDS है section 194q के अंदर वो जितना अमाउंट जितना परचेज किया है उसमें से जो टैक्सेबल अमाउंट होगा उसके ऊपर TDS को डिडक्ट करना होगा विदाउट इंक्लूडिंग Gst अमाउंट। मतलब जो अमाउंट टैक्सेबल अमाउंट होगा इनवॉइस के ऊपर, उस टैक्सेबल अमाउंट पे TDS को डिडक्ट करना है। मान के चलिए कोई 100 रुपये का अमाउंट है, ठीक है, इस पर 12 रुपये का Gst है, तो आपको केवल 100 रुपये के अमाउंट पे ही TDS को डिडक्ट करना है अगर आप इनवॉइस वाइज डिडक्शन कर रहे हैं तो। ठीक है, डिडक्शन के दो मेथड है। पहले मेथड में इनवॉइस वाइज अगर आप डिडक्शन कर रहे हैं तो जो भी इनवॉइस है उस इनवॉइस का अगर टैक्सेबल अमाउंट 100 रुपये है और उसके ऊपर 12 का टैक्स है तो 100 रुपये के ऊपर आपको डिडक्शन करना है। लेकिन अगर आप पेमेंट वाइज डिडक्शन कर रहे हैं तो मान के चलिए सेकंड वाले केस के अंदर यानी सेकंड वाले मेथड में अगर पेमेंट बेसिस पे अगर आप डिडक्शन कर रहे हैं यानी इनवॉइस होने से पहले पेमेंट हो रही है, तो उस केस में अगर 112 रुपये का पेमेंट किया जा रहा है तो पूरा का पूरा 112 रुपये के ऊपर डिडक्शन किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दो मेथड है। अगर इनवॉइस वाइज डिडक्शन किया जाता है तो उस केस में टैक्सेबल अमाउंट के ऊपर केवल डिडक्शन किया जाएगा, और पेमेंट वाइज डिडक्शन किया जाता है तो एंटायर अमाउंट फुल अमाउंट पे डिडक्शन किया जाएगा। तो जो भी आपको मेथड लगता है कि हाँ ये वाला मेथड लेना है तो उस मेथड के हिसाब से आप बुक कीपिंग या एंट्रियाँ कर सकते हैं या रिटर्न को फाइल कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।